ट्रीडिंग एक आर्ट फॉर्म है, एक स्किल फॉर्म जिसको सीखना पढ़ता है और जब तक आप ट्रीडिंग नहीं सीखते हैं, आपकर डॉस गारंटी है। सेक्यूरिटी मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन हैं, इससे संबंधित सभी दस्तावेजों, डॉक्यूमेंट्स को निवेश करने से पहले ध्यान से पढ़े। अब जो मुह है गैप अप खुलता है तो सस्टेन करने पाता है और नीचे आयाता है। यही दिक्कत है इस मार्केट की। लोग लेबिल मिलता है तो उचे एक सपोर्ट मिल जाता है। 19-250 क्या समलता है, पॉसिबल है क्या समल जाता है। लेकिन 19-450 की क्रोस करना और उसके ओपर क्लोजेना जरूरी है। और जब तक वो नहीं देता तब तक निफ्टी वीग है। बस, इतना ध्यान देता है। बैंक निफ्टी क्या लगता है। बैंक निफ्टी ने भी एक gap-up खुला और निचे गिरावटा है। यह gap-up समाल नहीं सकता है। इंपॉर्टन लेवल था 44-150, उसके ऊपर बन दिया है। लेकिन structurally weak है। structurally weak है। तो पॉसिबल है कि 43,800 भी आ सकता है। यह जो मैंने 1200 पॉइंट का जो एक range निकाला है। काफी अद तक strong range है। 45,000 और 43,800 इसके बीच में trade नहीं है। लेकिन structurally bank nifty weak है। तो अगर rallies मिलती है तो मैंने खाते है। वो shotting approach रही है। जब तक 45,000 के ऊपर बन देता है। बस आपको mark करने है points और trade करने है points क्योंकि बाव बगवान है।